तो स्वागत है ग्यापन एकडमी के इस वीडियो में और यह वीडियो आपको पता होना चाहिए कि संस्कृत वाले विद्यारतियों के लिए हैं यह आपका जो है 11 लेशन है लोट कर फिर आऊंगा बहुत ही संदार है यार दुनिया बड़ा मन भावन है बहुत अच्छा लगता है आप देखे इस लाइफ में क्या होता है दुख सुख हमेशा साथ में आते रहते हैं अरे बिना दुख का आप देखेगा बिना दुख का बहुत कुछ होगा और बहुत मज़ा आएगा लाइफ को जीने में मस्तिक करने में तो यहाँ भी वही है एक जीवना नंद है जीवनान जी लेखक है और यह लेखक है जिनोंने लिखा है लोट कर आऊंगा फिर यह आखिर किस बात को लेखक है इस दुनिया में इनको जीवाइन को लगता है ठीक है तो जीवता नंद जीने में इनको बहुत अनंद आता था इसलिए यह बोल ला है कि लौट कर फिर आऊंगा याद रखेगा जीवता नंद क्या लिखे है लौट कर फिर आऊंगा क्योंकि जीने में इनको बहुत अनंद आता है इसलिए याद जीवित जीवनानंद दास अब इनका जनम 1899 में बंगाल में हुआ लेकिन जब ये 55 साल के हुए ठीक है काफी एजट भी हो गए मान लीजे तो जो 55 साल के हुए तो एक दुरघटना में इनकी मिर्ती होगी अब 55 साल के बाद अगर इसमें जोडियेगा तो क्या हो जाएगा अठा 1904 में इनकी मिर्ती हो जाएगा ये पता है ये रभीना टेगोर के बहुत बड़े फैन थे ठीक है अब ये कहा जाता है रभीना टेगोर जब वहां सहीत्य वगरा बंगाल में लिखते थे तो उनके नहीं रहने के बाद से इस सहीत्य को किस ने समाला है तो ये जिवना नन ने समाला है अब देखिएअ अपने जिंदिय काम ये चेही काम लिख पाये जिन्दिय में लिखत थो बहुत सहा लेकिन शेही काम पूरा रूप से प्रकासित हु और और मरने के बाद जो था और सब परकासित हुआ है यहां देखिए केवल 6 काभ यह संकलित परकासित हुआ है जैसे कि कौन सा जीवन में यह देखिए जर्रा पालक उसके बाद से धूसर पांडू लिपी धूसर समझते हैं धूसर हो जाएगा क्या होता है गेरुया कलर समझते ह उसके बाद से पांडू लिपी वन लता सेन महाप्रिथवी यह कोशन आप से पूझेगा महाप्रिथवी किसकी रचना है तो क्या रहेगा जीवनानंद की रचना है उसके बाद से साथ्टी तरार तिमीर और जीवतानंद यह तो यादे हो जाएगा जीवनानंद दासेर स्र कुछ खताम हो गया उसके बाद से लोगों ने क्या किया इसे प्रकासित हो गया है रूपसी बंगला बेला अवेला कालवेला ये एके में है तिनों ये किसकी रशना है कावे किसकी रशना है बोलेगा बेला अलवेला कावेला किसकी रशना है तो ये है जिवना नंद की असोक प्रित्वी है पूछाया सोग प्रित्वी किसके द्वारा रचित काब्या है तो जिवना नंद द्वारा है ठीक है जिंदगी में तो इन्होंने मातर छे ही लिखा जब तक जिवी थे छे ही टो परकासित हुआ है लेकिन मरने के बाद से सोगो कहानिया तेरा उपनियास इनका परकासित हुआ है निमवरने के बाद यह सब छपा है ठीक है यह आप याद रखिएगा आप देखिए वन लता से सिर्शा कविता को रभीन ना टेगोर्यू में स्रिष्टम प्रेम कभी की संगया दी गई आपसे पूछ इनका एक कविता था वन लता वन लता को सबसे इसी से इनका नाम भी फेमोस हो गया अब देखिए कविता का परचे पता है इस पूरे लोट कर फिर आउंगा में क्या बताया गया है यहां समझेगा कविता पर्याग सुल्क द्वारा भासांतरित जीवन दास की कविता है यह आप से पूछा जाएगा कि किस कवी के द्वा अपने जगह के प्रति कितना प्रेम उबर रहा है कि यह फिर से दुबारा जन्म लेने को कर रहे हैं उनके मन में क्या हो रहे है जीवन में ललसा उत्पन हो रहा है कि हम फिर से एक बार जन्म ले तो अपनी मात्र यहां लिका है ना कि अपनी मात्र भूमी के प्रति स्रधा परकट हो रहा है कि हम बंगाल में ही जनम लेना चाहेंगे केते जहां धान के बहती नदी के किनारे फिर लोट के आऊँगा जहां धान का केते ना जहां पानी बहरा है बंगाल की बात की जा रही है ठीक है वह हमें एक बार फिर से जनम लेना चाहूंगा, फिर से लॉड करके आऊंगा एक दिन बंगाल में नहीं सायद होंगा मनुस्या तब होंगा अबाविल अगर मनुस्या में जनम ले रहा हूं ठीक है तो हम यहाँ पर लिखा है अबाविल अबाविल एक बंगाल की चड़िया काने में हम उस चड़िया के रूप में जनम लेना चाहेंगे फिर कवा उस भोर का फुटेगा नई धान की फसल पर जो कोहरे के पालने से कटहल की छाया तक भरता पेंग आऊंगा फिर एक दिन यहां बोल रहा है कि जिस तरह से चड़िया जनम ले जिस तरह से कवा सुभा हमें जब कीरन निकलता है तो उस समय कवा इधर उधर जाता है हम उस रूप में आना चाते हैं उस द्रिस्य को फिर से देखना चाते हैं ठीक है यानि कटहल का जो पेंड होता है उस पर जो चिड़िया वगरा बैटी होती है वहाँ पे जो किरन देखिए पेंड के पास से जो बीचो बीच से किरन निकलता है बड़ा खुबसूरा देखत है उस द्रिस्य में वहाँ पे हम जनम लेना चाहेंगे ठीक है बनकर सायद हंस में किसी किसोरी का घुंगरू लाल पैरों में यानि किसी किसोरी का हंस बनकर के आँगा जैसे कि हंस के पैर देखना लाल होता है तो लाल जैसे कि घुंगरू होता है उसी परकार से मैं हंस के र पानी में गंदा पानी में तैरते रहेंगे पानी वाला घास में तैरते रहेंगे यानि जो भी होगा लेकिन हम फिर से जनम लेना चाहेंगे आऊंगा मैं ठीके नदिया मैदान बंगाल के बुलाएंगे मैं आऊंगा जिसे नदी धोती ही रहती है पानी से इसी हरे सजन किनार पर और मैं फिर उस किनारे पर आऊंगा जहां पर नदिया बार बार पानी आते रहती है दोते रहती है किनारे को तो दोते रहती है आप देखें किसी समुंदर के देखें बंगाल के तरफ क्या है बंगाल की खाणी यह बार बार पानी इदर आता है तो किनारे को दोते रहता ह जब जटका मारते रहता है तो सायद तुम देखोगे साम की हवाओं के साथ उड़ते एक उल्लू को सायद तुम सुनोगे कपास के पेंड पर उनकी बोली ठीक है यहाँ बोला है कि तुम देखना मैं आऊंगा जब तुम रात को उल्लू को देखोगे न तो समझ जाना कि वो मही हूँ ठीक है ये कभी कह रहा है यहाँ देखे साहे तुम कपास के पेंड पर तुम बोली सुनोगे न अगर चडिया का तो समझ जाना कि मैं आ चुका हूँ यहाँ का अनंद उठाने गासली जमीन पर एक बार बंगाल में जनम लोंगा ठीक है साहेद कोई बच्चा उछलते हुए देखोगे अप अपने एरिया में कोई बच्चा उछलते हुए देखोगे हो सकता है मैं उस रूप में भी हूँ ठीक है यहाँ रूपसा के गंदले से पानी में नाव लिये जाते एक लड़के को उड़ते फटे पाओं की नाव अब देखो तुम किसी तुम देखोगे कभी कभी कि एक पानी में नाव लिये लड़का जा रहा है कहां से देखने को बोला है तो रूपसा रूपसा एक नदी है समझेगा रूपसा एक नदी है और वहां से तुम देखोगे कि एक लड़ सारस में मैं हूँ, ठीक है, सारस अंधिरों में हूँ गा, मैं उनहीं के बीच में देखना, कहीं न कहीं हम तुम्हें जरूर दिखाई देंगे, यानि कि हम किसी न किसी रूप में एक बार इस भूमी पर फिर से जन्म लेना चाहेंगे, यहीं यहाँ पे कभी बता आएं, तो इससे आपको objective पुछा जाएगा, ठीक है, कि यहाँ पे बातलों में किसे उड़ने की बात की जा रही है, कौन से पक्षी का, तो सारस का, यह आप याद रखेगा, तो लगा हो संदार, तो इससे like केजिए, और लाल वाला बटन दीक रावा न, उसको दबा देजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा, ठीक है, तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले lesson में, तब तक के लिए जैहन,